नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन लेकर आया हूं, जिसका नाम है UPSC एंड SSC के आने वाली नौकरियों की जानकारी। कितने तारीख को ये वैकेंसी आने वाली है, कब आने वाली है, इसकी पूरी जानकारी हम आपको देंगे इस वीडियो में। ये वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू कर रहे हैं। गूगल पे सबसे पहले सरकारी रिजल्ट टाइप करते हैं। सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, एक नया विंडो ओपन हो जाता है। उसमें ऊपरे वाली वैकेंसी पर क्लिक करते हैं। जैसे उस उसमें क्लिक कर देंगे, एक नया पेज ओपन हो जाता है, जिसमें आपको health department की वैकेंसी का पूरा डिटेल दिया होता। ये देखिए दोस्तों, ये पेज ओपन हो गया है। Public health engineering department Bihar, junior engineer civil requirement है। इसकी, इसका आवेदन आप 25/9/2020 से 15/10/2020 के बीच कर सकते हैं। 25/9/2020 से 15/10/2020 बीच आप आवेदन इसका कर सकते हैं। ऑल कैटेगरी ऑल कैंडिडेट निःशुल्क है दोस्तों। इसमें अधिक से अधिक लोग आप अपन आवेदन कीजिएगा। लास्ट डेट करेक्शन की 15/10/2020 है। वैकेंसी डिटेल टोटल पोस्टें आई हैं 288। एज लिमिट जो मांगा है दोस्तों, 1/8/2020 के पहले आपकी आयु अठारह अठारह वर्ष हो जानी चाहिए। क्वालिफिकेशन है diploma in civil engineering, junior engineer J R N civil engineer, branch civil से मिनिमम एज है 18 साल, मैक्सिमम एज है 37 साल।
दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जिससे कि इस वीडियो का पूरा लाभ आप उठा सकें। इसमें क्वालिफिकेशन के बारे में हम आपको बता दिए हैं, डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग से किसी भी बोर्ड से आप पास किए हों इंडिया के अंदर। टोटल पोस्टें 288 पोस्ट हैं। एज लिमिट जो मांगा है दोस्तों, 1/8/2020 के पहले आपकी आयु 18 वर्ष हो जानी चाहिए कम से कम, और 37 साल से ऊपर न होनी चाहिए। अब फीमेल कैंडिडेट के लिए 18 से 40 साल, मिनिमम एज 18 साल, मैक्सिमम एज है 40 साल। इसका जो आवेदन है 25/9/2020 से 15/10/2020 के बीच भरा जाना है। एग्ज़ाम डेट का भी इसमें कोई NOTIFICATION नहीं आया है। जैसे एग्ज़ाम डेट का NOTIFICATION आ जाएगा आपको इसी लिंक में आपको पता चल जाएगी, इसी लिंक से। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। इसमें दोस्तों J R engineering civil department category wise vacancy का डिटेल दिया हुआ है, ध्यान से देख लीजिए। जनरल वालों के लिए 85 पोस्टें हैं, ओबीसी वालों के लिए 44। इस प्रकार से आप देख लीजिएगा कौन-कौन सी पोस्ट। इसकी जो लिंक है, लिंक है अप्लाई करने को 25/9/2020 से अपडेट होगी। इसका NOTIFICATION आ गया है दोस्तों, इसका NOTIFICATION आप क्लिक करके आप पढ़ सकते हैं अधिक जानकारी के लिए। अब दोस्तों जो हम आपको बताने जा रहे हैं जिस वीडियो के बारे में, वो है यूपीएससी, यूपीएससी और SSC, इसका फॉर्म कब भरा जाना है, SSC का पूरा विवरण, एक साल का पूरा, कब आएगी इसकी डेट, कब ख़त्म हो जाएगी और एग्ज़ाम डेट क्या है। ये देखिए दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन SSC, 2019 से लेकर 2021 तक पूरा इसका विवरण दिया हुआ। कौन सी वैकेंसी कितने तारीख को आई है, कौन सी वैकेंसी कितने तारीख को ख़त्म हो जाएगी, सीरियल वाइज दी हुई है। हम आपको 2020 से 2021 के बीच की वैकेंसियों की जानकारी देंगे। ये देखिए दोस्तों, जो आने वाली 23 नंबर पे कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल एग्जामिनेशन 15/9/2020 से 15/10/2020 के बीच फॉर्म भरा जाएगा। लेकिन दोस्तों इसकी जो एग्ज़ाम एग्ज़ाम डेट अभी ओपन नहीं हुई है, लेकिन फॉर्म भरने की डेट आ गई है। उसके बाद 24 नंबर पे है कंबाइंड सेकेंडरी बारहवीं बारहवीं बेस की वैकेंसी है 30 नवंबर 2020 से 15 दिसंबर 2020 के बीच फॉर्म भरा जाना। इसकी भी पेपर की डेट अभी नहीं आई है। उसके बाद सब इंस्पेक्टर की दोस्तों दिल्ली पुलिस की आने वाली है, लेकिन उसका विवरण 2021 का अभी नहीं दिया हुआ है। टोटल छब्बीस छब्बीस वैकेंसी एक साल के अंदर आई हैं, एक डेढ़ साल के अंदर। ये हमने दो वैकेंसियों के बारे में आपको हम बता दिए हैं कि दो वैकेंसी कब से कब तक हैं। जिसकी एग्ज़ाम डेट 1 मार्च 2021 है, उसका फॉर्म भरने की डेट अभी तक नहीं आई, जल्द ही दोस्तों आएगी। आप ध्यान से वीडियो देखिएगा, जिससे कि आप ये डेट के बीच आप अपना फॉर्म भर सकें, जिससे कि ये डेट ख़त्म ना हो जाए। आप ये डेट को नोट कर लीजिएगा, जिससे कि आपको जो ये वैकेंसी आने वाली है इनमें आप अपना आवेदन कर सकें और क्वालिफाइड हो सकें। अब ये जो वैकेंसी है दोस्तों, ये है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जो पहली है सी डी एस एग्जामिनेशन 7/10/2020 से 27/10/2020 के बीच फॉर्म भरा जाना। फिर है दोस्तों एक कंबाइन है, सी I S F की है कंबाइन, फिर से इंजीनियरिंग रिजर्व्ड फॉर UPSC 5/5 ये 2021।
Engineering service examination सात चार दो हज़ार इक्कीस से सत्ताईस चार दो हज़ार इक्कीस के बीच फॉर्म भरा जाना है। 2020 में दोस्तों अभी चार वैकेंसी आने वाली हैं, चार आनी थी टोटल छः, लेकिन अभी आ रही हैं चार। दोस्तों ध्यान से देखिए वीडियो, बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन आई है। कंबाइंड के संस्कृत एग्जामिनेशन 2021 के लिए है। सात दस दो हज़ार बीस से सत्ताईस दस दो हज़ार बीस के बीच फॉर्म भरा जाना है। इसका एग्जामिनेटर केवल एक ही दिन होगा, इक्कीस दो जो दो हज़ार इक्कीस को संडे के दिन। सी डी एस एग्जामिनेशन अट्ठाईस दस दो हज़ार बीस से सत्रह ग्यारह दो हज़ार बीस के बीच फॉर्म भरा जाना है। इसका पेपर है सात दो दो हज़ार इक्कीस को होना, संडे के दिन। इस प्रकार से दोस्तों 2020 में केवल अभी चार ही वैकेंसी आएंगी, लेकिन 2021 में बहुत वैकेंसी आ रही है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। सेंट्रल आर्मल पब्लिक कमीशन पंद्रह चार दो हज़ार इक्कीस से पाँच पाँच दो हज़ार इक्कीस के बीच फॉर्म भरा जाना है। इसका जो एग्ज़ाम होगा आठ अगस्त 2021 को फॉर्म भरा जाना, एग्ज़ाम होना है। रिजल्ट फॉर UPSC इसका भी डिटेल दिया हुआ है। एनडीए नौ छः दो हज़ार इक्कीस से उनतीस छः दो हज़ार इक्कीस के बीच इसका भी फॉर्म भरा जाना है। एग्ज़ाम डेट जो है उनतीस अगस्त 2021 को संडे के दिन है। सिविल सर्विस मेन एग्ज़ाम 2021 इसकी अभी डेट नहीं आई है दोस्तों, जैसे ही इसकी डेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे, जिससे कि आप, आप अपना आवेदन कर, कर सकें। Engineering service main exam C D S, C D S examination 2021 की डेट आ गई है चार आठ दो हज़ार इक्कीस से चौबीस आठ दो हज़ार इक्कीस के बीच फॉर्म भरा जाना है। चौदह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को एग्ज़ाम होगा। जीडी, जीडी की दोस्तों पंद्रह नौ दो हज़ार इक्कीस से पाँच दस दो हज़ार इक्कीस के बीच फॉर्म भरा जाना है। इसका पेपर दो दिन होगा। आप ध्यान से देखिएगा ये वीडियो, जिससे कि आपको फॉर्म भरने में कोई चूक न रह जाए। कितने तारीख से कितने तारीख तक फॉर्म भरा जाना है, कितने तारीख को आपको पेपर होगा।
दोस्तों, अगर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। और जो वैकेंसी के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताए हैं उसका पूरा से पूरा लाभ उठा सके और अपने दोस्तों को शेयर करें, जिससे कि इस वैकेंसी के बारे में आपके दोस्तों को भी पता लग सके और वो भी आप नियमित समय पर वो अपना आवेदन SSC, UPSC और health department में अपना आवेदन कर सकें। ये दोस्तों Union Public Service Commission programming ये वहाँ से आई है और health Uttar Pradesh corporation limited की 25/9/2020 से इसका भी फॉर्म भरा जाना है। दोस्तों, ये तीन चार वैकेंसी के बारे में हमने आपको इस वीडियो में बताया है। इस वीडियो को ध्यान से देखिए और अपना फॉर्म नियमित समय से अपना आवेदन कीजिए और अपने दोस्तों को दोस्तों के दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे कि आपके दोस्त भी इस वीडियो को देखकर अपना आवेदन करें और पूरा से पूरा लाभ उठाएं और नौकरी की तैयारी करने में जुट जाएं। दोस्तों, UPSC और SSC का सिलेबस वही है जो पहले था पैटर्न। हम आने वाले वीडियो में हम आपको इसका पैटर्न और सिलेबस ज़रूर बताएंगे और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, पुनः मुलाकात होगी आपके साथ अन्य किसी अच्छे वीडियो के साथ। Thank you so much.